मामा जी, बहुत इज़त करती हूँ मैं आपकी, बहुत मान होता था मुझे आपके, और आज, आज जिस तरह से अपने मामी जी की तारीफ की न, उसे सुनके तो मुझे आपके फाक्टर होने दगा, सच में मामा जी, आप तो बहुत अच्छे बर्ली है, क्योंकि हमारे देश म योगदाम स्विकार ही ना करे, अच्छा पती तो वह होता है, जो अपनी पत्नी को हमेशा नीच्चा देखाए, है ना मामा जी, वैसे एक बात बताईए, जब आपकी और मामी जी की शादी तेर होई थी, तो क्या आपको ये पता नहीं था कि वो एक गाउ की रहने वाली है काम पड़े लिखी है, या फिर आपको ये बात अचानक आज ही आदा गए, और अगर आपको इस बात का इतना ही दुप था तो फिर क्या आप कभी कॉपी किताब लेकर मामी जी के साथ नहीं पैठे, हाँ, वैसे मामी जी ने तो आपके ले बहुत कुछ किया होगा, है ना म मामा जी, लेकिन आपने, आपने कभी कुछ ने किया उनके लिए, कोई भी छोती सी बात, अब कहने, कपड़े, बड़ा सा घर, मामा जी, हर और अब ये सब तो नहीं चाहती ना, मामी जी बहुत कम पड़े लिखी क्यो ना, लेकिन क्या कभी उन्होंने आपको मीचा दिखा की कोशिश की, अपका मजाग उड़ा रहा, आप तो बहुत पड़े लिखे हो, है ना, लेकिन क्या पड़े लिखे होने का ये मतलब होता है, कि वो आदमी अपनी पतनी का बहुत मजाग उड़ा है, और उस पे गल महसूस करे, सच में मामा जी, आप न, संसकारों की पड़ा की तर एचे पे लोगे, है?